उत्राखंद कैबिनेट ने 4 फर्वरी 2024 को समान नागरिक सहीता यानि कि यूनिफॉर्म सिविल कोड के ड्राफ्ट को मनजूरी दे दी है और वो आने वाले नेक्स शेशन में इस पर बिल भी लाने वाले हैं और उसे पास भी कराएंगे समरी से इसे के साथ उत्राखंद समान नागरिक सहीता यानि कि यूनिफॉर्म सिविल कोड लागो करने वाला देश का पहला राज बनने की दिशा में एक और कदम बढ़ा लिया है उत्राखंद के सियम पुशकर सिंग की प्रेसिडेंशी में हुई बैठक में ये डिसिजन लिया गया है और इसी तरह असम, गुजरात और राजस्थान ये कुछ स्टेर्स हैं जो ये कह रहे हैं कि वो भी अपने यहां यूनिफॉर्म सिविल कोड लाने वाले हैं ये मुद्धा एक सदी से भी ज्यादा समय से राजनेतिक नेरेटिव और बहस का केंदर बना हुआ है और भारतिये जनता पार्टी के लिए ये एक एजेंडा रहा है 2014 में जब भारतिये जनता पार्टी सरकार बनाई थी तभी से वो ये जोर दे रही है कि संसद में एक UNICC पर यानि समान नागरिक सहीता पर कानून लाया जाए 2024 आम चुनाव से पहले एक बार फिर इस मुद्धे ने जोर पकर लिया है आज की इस वीडियो से हम जानेंगे कि समान नागरिक सहीता क्या है क्यों कुछ लोग जो लिबरल लोग हैं वो इसके बेनिफिट्स बता रहे हैं इसके फाइदे बता रहे हैं कि UCC लाने से बहुत साधे फाइदे होंगे ठीक वही पर कुछ ऐसे गुरूप्स हैं कुछ अलग-अलग रिलिजन्स के लोग हैं जो डरे हुए हैं कुछ ट्राइबल लोग हैं वो डरे हुए हैं इस चीज़ से कि अगर यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू हो जाता है तो उनकी जो आइडेंटिटी है वो छिंज जाएगी और मैं आपको ये भी बताऊंगा कि यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू करने से क्या-क्या चैलेंजिज हैं सरकार के सामने और क्या ऐसी बात रही है कि आज भी आजादी के 77 साल बाद भी देश में यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू नहीं क्या गया जबकि सम्मिधान में ही आर्टिकल 44 में ये कहा गया है कि सरकार ये कोशिश करेगी कि देश के हर एक लोगों को एक समान कानून प्रवाइट की जाए दरसल भारत में अलग-अलग धर्म जाती और समपरदाई के लोग रहते हैं और उनके रीती रिवाज और रिचुल्स भी अलग-अलग होते हैं ये सारे धर्म के अलग-अलग जो लोग हैं ये अपने जो परसनल मेटर्स हैं जैसे इनका मैरीज, अडॉप्शन, इनहरिटेंस और इनके जो डाइवोस के मैटर हैं ये सारे अपने परसनल मैटर्स से सॉल्व करते हैं और भारत में हर धर्म को मानने वाले के अपने परसनल लॉज हैं इसी तरह हर एक जो समपरदाई हैं जो आदिवासी हैं जो ट्राइब्स हैं उनके भी अपने एक रिचुल्स हैं और उसी नियम के according वो अपने जो परसनल मैटर हैं उससे solve करते हैं उससे govern करते हैं जैसे इसलाम में जो परसनल लॉज है उसे हम शरिया कहते हैं और जो बुभ पर पर परसनल मैटर हैं जैसे उनका जो मैरिज है उनका जो सारे लोग अपने personal laws के तुरू अपने personal matter को गवन करते हैं इसलिए कई सारे liberal लोग देश में समान नागरिश सहीता लागू करने की वकालत करते हैं उनका कहना है कि जब देश में constitution लागू हो जाए तो उस देश में कोई भी matter religion के base पर नहीं बलकि constitution के base पर गवर्न होना साथे साथ वो ये भी दलील देते हैं कि equality, woman empowerment और uniformity लाने के लिए भी समान नागरिश सहीता लाना बहुत जरूरी है उनका कहना है कि कुछ religion में woman को equally right नहीं दिये गये हैं जैसे इसलाम में मरदों के लिए एक से जयदा शादी करना legal है उनके personal law के according जबकि इसमें सफर महिलाएं करती है और इसी तरह triple तलाक भी एक concern है लड़कियों के शादी के age को लेकर भी uniformity नहीं है किसी धर्म के personal law में 16 साल बताये गया है तो किसी धर्म के personal laws में 18 साल बताये गये हैं इसलिए देश में uniform civil code लाना बहुत जरूरी है समान नागरिक सहीता यानि एक देश एक कानून जिस देश में भी समान नागरिक सहीता लागू होती है उस देश में जितने भी personal matter होते हैं जैसे शादी, तलाक, संपती में बटवारे ये सारे personal matters उस देश में बनाये गए कानून के तहत गवर्न होते हैं और वो कानून सभी धर्म के नागरिकों को एक समान रूप से मानने होते हैं जबकि अभी फिलहाल में अलग-अलग धर्म के लोग अपने personal laws के थो वो अपने personal matter को solve कर रहे हैं अब एक सवाल माइन में ये आता है कि आज भी आजादी के 77 साल बाद भी देश में ये पूरी तरह से क्यों लागू नहीं हो पाया इवन जब constitution तयार हो रहा था तब भी ये debate चली कि क्या समान नागरिक सहिता को fundamental right बना देना चाहिए या फिर इसे DPSP यानि Directive Principal of State Policy का पार्ट बनाया जाना चाहिए उस टाइम कहा गया कि अभी अभी हमारे देश का बटबारा हुआ है वो भी religion के base पर अगर अभी हम UCC यानि समान नागरिक सहिता को लागू करते हैं तो माहौल बिगर सकता है उस टाइम इस बात पर सहमेती हुई कि एक बार जब हमारा देश थोरा सा मैच्योर हो जाएगा तब हम Article 44 के तहट पूरे देश में Uniform Civil Code लागू करेंगे भारतिय सम्मिधान के Article 44 में कहा गया है कि राज कोशिश करेगा कि भारत वर्ष में जितने भी लोग रह रहे हैं उन सब के लिए एक समान कानून प्रोवाइट की जाएगी इस Article का Objective था कमजोर लोगों के खिलाफ होने वाले भेदवाओ को दूर करना और भारत में रहे हैं डाइवर्स कल्चरल ग्रूप में हार्मोनी इस्टाबलिश करना पूरे भारत में समान नागरिक सहीता लागू करना एक चैलेंजिंग टास्क है और इसके पीछे बहुत सारे रीजन है जो अभी मैं आपको बताता हूँ रिलिजियस और माइनेटरी गूरूप की तरफ से इस कानून को बहुत सारा रेजिस्टेंस का सामना करना पड़ रहा है उनका कहना है कि अगर उनिफॉर्म सिविल कोड लागू हो जाता है तो उनकी जो परसनल आइडिन्टीटी है जो उनके कल्चरल है वो उनसे छीन लिये जाएंगे उनका आइडिन्टीटी छीन लिया जाएगा इसी तरह भारत अलग-अलग धर्म जाती और संपरदाई का देश है भारत में मुक्षत है छे धर्म को लोग मानते हैं और 700 से ज्यादा ट्राइबल रहते हैं भारत में और भारत की टोटल पॉपुलेशन में 8.6% ट्राइब हैं और इन आदिवासियों को ये डर है कि अगर UCC लागू हो जाती है उनके जो रिटी रिवाज है जो वो फॉलो करते आ रहे हैं पुर्खों से वो उनसे छीन लिया जाएगा भारत में कई ऐसी ट्राइब्स हैं जिसमें लड़कियों की शादी सिर्फ 12 साल में कर दी जाती है इतनी डावर्सिटी के बीच एक common ground पा सकना एक बहुत ही ज़्यदा difficult task है इसी तरह इसलाम धर्म के मानने वाले लोगों में भी गुस्सा है क्योंकि उनके धर्में जो उनके personal matters होते हैं जैसे inheritance मतलब कि उनके जो property में बटवारा होता है उनके personal law के according जो women है उनको 25% का हिसा मिलता है जबकि UCC लागू होते ही उन्हें 50% क share दिया जाएगा ऐसा draft में कहा गया है इसी तरह जो इदद के rules होते हैं उनके personal matter में इसी तरह उनके जो triple तलाक के जो issue है वो भी खतम कर दिये जाएंगे अगर uniform civil code लागू होते हैं तो समान नागरिक सहीता को अगर एक पहलू से देखा जाए तो एक अच्छा कानून लगता है क्योंकि इसके वज़े से जो देश में पुराने rituals है जो रिती रिवाद है जिसके वैसे women को सफर करना पड़ता है और देश में कानून की uniformity भी नहीं हो पाती है तो इससे एक नजर में तो ऐसा लगता है कि ये बहुत अच्छा कानून है जिससे हमें women empowerment करने का मौका मिले है और UCC के मदद से जो बरसों पुरानी rituals हैं जो रिती रिवाद आ रहे हैं follow करते हुए उसे भी खतम करने का मौका मिलेगा या उसे हम modernize कर देंगे आज के जमाने के हिसाब से बर समानागरिक सहीता के दूसरा पहलू भी है इससे बहुत सारे जो tribes हैं उनके अपनी personal identity है जो ने ये कहा कि अभी जो उत्रकंड में cabinet पास करी है draft UCC की उनमें उनसे सहमती नहीं लिया गया है और ये problem है जो हमेशा आने वाली है इससे अच्छा यही होगा कि हर एक community को हर एक समपरदाई को एक साथ लाया जाए उनसे उनकी सहमती ली जाए और तब जाके ऐसा कानून बन कमेंट करके आप ये बताईए कि क्या uniform civil court लाना चाहिए या नहीं लाना चाहिए इसी तरह के informative वीडियो के लिए इस चैनल को अभी subscribe कर लिजे ताकि आगे भी आपको इसी तरह के valuable information बिलती रहे